हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? स्टूडेंट, स्वागत है आपका आपके इस चैनल Accounting Guruji में। अभी रिसेंट एक कमेंट आया हमारे एक स्टूडेंट का, उनका कहना था कि सर अगर मुझे कोई Part Time work चाहिए बैंक में तो क्या मिल जाएगा? लाइक जितने भी प्राइवेट बैंक्स हैं इंडिया में, क्या इनमें Part Time work मिलता है? तो आज मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि कैसे आप Part Time work अगर लेना चाहते हो किसी बैंक से, फाइनेंशियल कॉरपोरेशन से, तो कैसे मिलेगा, मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल सपोर्ट करता है कॉमर्स स्टूडेंट को। वैसे आप अगर कॉमर्स से भी नहीं है तब भी आपके लिए बहुत सारी वीडियोस, हेल्पफुल वीडियोस मिलेगी जो आपके करियर में काम आएगी, आपके एग्जाम में काम आएंगी, आपके जॉब में काम आएगी। तो लेट गेट स्टार्टेड। देखो, दो चीज़ें हैं। बैंकिंग प्रोफेशनल्स फर्म्स जो होती हैं वो दो तरह की होती हैं, एक बैंकिंग होती है, एक फिनेंशियल होती है। फिनेंशियल में भी इंश्योरेंस वाली भी होती है। जैसे मैं बात करूं, मान लीजिए सरकारी बैंक है State Bank of India. State Bank of India की अपनी दूसरी एक सिस्टर कंसर्न कंपनी है जिसका नाम है एसबीआई लाइफ, जो इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। पीएनबी है, पंजाब नेशनल बैंक, उनका भी है पीएनबी मेट लाइफ। प्राइवेट में जाएं तो एचडीएफसी बैंक है, उन्हीं का ही सिस्टर कंसर्न कंपनी है एचडीएफसी लाइफ। आईसीआईसी बैंक है, उन्हीं की है आईसीआईसी प्रूडेंशियल, आईसीआईसी लोम्बार्ड। ऐसी बहुत सारी आपको कंपनीज मिलेंगी जो हैं इन्हीं बैंक के ही एक शाखाएं, इन्हीं बैंक का ही एक रूप, एक ब्रांच। अब ऐसे में आपको अगर Part Time work चाहिए तो क्या, कैसे मिलेगा और Part Time work होता किस तरीके का है? देखो, सिंपल सी बात है, अगर आप किसी भी बैंक में या फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन में Part Time work करना चाहते हैं तो वो part time work target base होगा। उसमें आपको सैलरी नहीं मिलेगी, उसमें आप जितना काम करोगे उस बेसिस पे आपको पैसे मिलेंगे। सपोज आप अकाउंट खोलने का Part Time work कर रहे हो, पॉलिसीज बेचने का Part Time work कर रहे हो, ठीक है ना, सर्विसेज बेचने का Part Time work कर रहे हो, तो नंबर ऑफ सर्विसेज जितनी आप सेल करोगे एक दिन में, उसके रिटर्न्स में आपको उसका कमीशन मिल जाएगा, जो कि होता है अप्रोक्सी टेन से ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट। कुछ प्राइवेट कंपनीज जो चल नहीं रही हैं वो ज़्यादा कमीशन भी दे देती हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। तो सबसे पहले आप जानिए कि अगर आप सिंपली, मैं बात करूँगा पहले फिनेंशियल और इंश्योरेंस फर्म्स की। फिनेंशियल फर्म्स होती हैं जो बैंक नहीं है, लेकिन ये बैंक से भी कम नहीं है। ये प्रोवाइड प्रोवाइड करती है जैसे गोल्ड लोन, जैसे आपको मल्टी फैसिलिटीज़ लाइक लोन कोई सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है ना। तो इंश्योरेंस फर्म्स होती हैं बहुत सारी हैं, डिजिट होगी आपकी, पीएनबी मेट लाइफ हो गया, एसबीआई लाइफ हो गया, एचडीएफसी लाइफ हो गया, आईसीआईसी लोम्बार्ड हो गया, ऐसी बहुत सारी आपको यहाँ पर कंपनीज मिलेंगी। तो अगर आपको फिनेंशियल कंपनी या इंश्योरेंस कंपनी में Part Time work चाहिए तो उसका सिंपल सा उदाहरण है POSP, point of sale person. ये पॉइंट ऑफ सेल पर्सन क्या होता है?
जहाँ पहले क्या होता था, पहले जॉब करके लोग इंश्योरेंस वगैरह सेल करते थे, लेकिन आपको पता है कि अब एलआईसी के भी एजेंट हो गए। ऐसी हर कंपनी ने अपने एजेंट जो हैं पार्ट टाइम रख लिए हैं। आपको बस सिंपली करना क्या है, एक एग्ज़ाम क्लियर करना है I R D I क्या, यानी कि insurance regulatory authority development authority of India का। I R D I का जो एग्ज़ाम है, जैसे आप कंडक्ट कर लोगे, वो बैंक आपको ट्रेनिंग भी देंगे, सिखाएंगे भी, उसके बाद आप लाइफ टाइम सर्टिफिकेट के साथ पार्ट टाइम वर्क कर सकते हो। लाइफ में सबको इंश्योरेंस की ज़रूरत है कभी ना कभी, और एक बार ले लिया तो हर साल रिन्यूअल भी करना पड़ता है। ऐसे में आप जो सर्विसेज सेल करोगे उसका आपको कमीशन मिलेगा। तो मैं कुछ एग्जांपल दे दूं, जैसे आप देख सकते हो P N B met life है, तो आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी का नाम डाल दो गूगल पर और उसके साथ लिख दो पी ओ एस पी। जैसे ही आप लिखोगे या एजेंट लॉगिन या एजेंट लिख दो उसके आगे, तो आपको ऑफिशियल लिंक आ जाएगा। वहाँ पे जाके आप घर बैठे ही अप्लाई कर सकते हैं और काम मिल जाएगा। जैसे मैंने सर्च किया P N B Met Life P O S P, तो ये आ गया। देखो सब चीज़ बता रहे हैं कैसे कैसे आप काम कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर जुड़ के आप अपना एडवाइज़र बन के यहाँ से पैसे कमा सकते हो। देखो सब बता रखा है कि कोई भी काम कर सकता है, स्टूडेंट है, है ना, कौन कौन पार्टनर बन सकता है, फ्लेक्सिबल टाइमिंग रहेगी, सब यहाँ पे बता रखा है। और यहीं पे ही आपको अप्लाई लिंक दे देते हैं, जैसे यहाँ पे दे रखा है, तो यहाँ से जाके आपको फॉर्म भर देना है। जैसे आपकी बात करूँ मैं एस बी आई लाइफ की, एस बी आई लाइफ में भी आप अप्लाई कर सकते हो। अब एस बी आई लाइफ है, इसका मतलब ये नहीं सरकारी कंपनी है, ये प्राइवेट कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखो फॉर्म भी नीचे ही दे रखा है, अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अप्लाई करने के बाद पहले आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, फिर एक एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आप इनके परमानेंट पार्ट टाइम काम करने वाले बन जाओगे। अगर आप कंपनी छोड़ के किसी और कंपनी में जाना चाहते हो वो भी कर सकते हो। इसी तरह की जैसे पेटीएम की मैं बात करूं, पेटीएम भी अपनी सर्विसेज बेचने के लिए पी ओ एस पी रखते हैं और ये अच्छा खासा पैसा आप यहाँ से कमा सकते हो। अगर आप गूगल पे जाके सर्च करोगे पेटीएम पी एस ए या पी ओ एस पी तो आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर इनकी ये चार सर्विसेज हैं, जिसमें आपका स्कैनर है, साउंड बॉक्स है और आपका ई डी सी मशीन है, फास्टैग है। इसको आपको सेल करना है। यहाँ पे आपको अप्लाई का लिंक मिल जाता है, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। ये मैंने आपको एक उदाहरण दिया। ऐसी कोई भी डिजिट है, डिजिट पी ओ एस पी लिख दो, जितनी भी आपको कंपनीज इंश्योरेंस की दिखती है उनके आगे एजेंट या पी ओ एस पी डाल देंगे तो आपके सामने गूगल पे डिटेल्स आ जाएगी, आप अप्लाई कर सकते हो, जुड़ सकते हो और घर बैठे कमा सकते हो। दूसरा, अगर आप इन कंपनी में ना जाके आपका मन है कि नहीं सर आप तो बैंक के बारे में बताओ, लाइक अगर मैं बात करूँ आई सी आई सी बैंक है, एच डी एफ सी बैंक है, एक्सिस है, बंधन है, कोटक है, आपका सिटी बैंक है और बहुत सारे बैंक्स इंडिया में काम करते हैं, यस बैंक वगैरह। उन बैंक में अगर आपको पार्ट टाइम वर्क चाहिए तो किस तरह का मिलेगा और कैसे मिलेगा, पहले बात करेंगे किस तरीके का मिलेगा। तो सिंपल सी बात है, आपको जो पार्ट टाइम वर्क मिलेगा वो टारगेट बेस्ड मिलेगा।
मतलब आपको सेल करने हैं अकाउंट, जैसे बैंक के सर्विसेज होते हैं, types of account, saving, current, demat, ये अकाउंट आपको लोगों को बेचने हैं। क्रेडिट कार्ड आपको लोगों को देना है, कोई एफडी कराना चाहे उसकी एफडी करवानी है। अगर ये सब चीज़ें प्रोवाइड कराते हो तो उसके बेस पर आपको कमीशन मिलता है। अगर आप कुछ टाइम तक अच्छा रेवेन्यू जनरेट कराते हो बैंक के लिए तो बैंक आपको फिर सैलरी भी दे देते हैं पार्ट टाइम काम के लिए। उसमें क्या रहेगा, बस आपको बैंक का एक आ, कार्ड दे दिया जाएगा, आई कार्ड जो आप गले में पहनेंगे अपने, और बस उसके बाद आप बैंक के एक परमानेंट पार्टनर बन जाएंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या, अगर ये काम आप करना चाहते हो तो आपको विजिट करना पड़ेगा ब्रांच में, यानी कि आपको डायरेक्ट ऑनलाइन नहीं मिलेगा क्योंकि पार्ट टाइम वर्क बैंक नहीं देते। अगर आपको चाहिए तो आपको बस सिंपली करना कि अपने नियरेस्ट ब्रांच में जाना है किसी Private Bank की, वहाँ पे आपको जो सीनियर अधिकारी है, एचआर टीम हो, मैनेजर हो, जो भी हो, डायरेक्ट मिल लो उनसे और अपनी बात उनके सामने रख दो, बता दो आप क्या हो, कैसे काम करना चाहते हो, किस तरह का काम आपको चाहिए। They will definitely help you. यही तरीका है अगर आप चाहते हो, क्योंकि मैं काफ़ी अपने स्टूडेंट्स को जानता हूँ जो जुड़ चुके हैं, कमा रहे हैं। एक स्टूडेंट तो मेरा ऐसा है जो बैंक में भी पार्ट टाइम काम कर रहा है, बैंक के साथ साथ उसने अपना शेयर मार्केट का भी जोड़ रखा है, इंश्योरेंस कंपनी में भी है वो, तो तीन चार चीज़ें हैं, साथ में वो हेल्थ इंश्योरेंस भी कर रहा है, तो उनसे वो अच्छी खासी अर्निंग अपनी बना लेता है और स्टडी भी कैरी ऑन चल रही है उसकी। तो मैं यही कहूँगा, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यही प्रोसीजर होता है क्योंकि मैं इसमें बहुत डीपली स्टडी कर चुका हूँ, और कोई प्रोसीजर नहीं होता। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ऐसी मोर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।